आज हम लेके आए हैं फ़िश कटलेट का रेसिपी। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी, फिश कटलेट कह लीजिए या फिश चॉप कह लीजिए। बहुत ही स्वादिष्ट बना है घर में और घर का सामान से बनाए हैं। एक बार आप घर में बना लीजिएगा इस तरीके से तो बाहर का लाना भूल जाइएगा, इतना टेस्टी बनता है घर में और बहुत कम सामान से बनाया है मैंने इसे। तो यहाँ पे हम दो गिलास पानी गर्म कर लिए हैं अच्छे तरह से, इसमें नमक और हल्दी डाले हैं। मछली का चार पीस रखे हैं यहाँ पे, धो लिए हैं उसे अच्छे तरह से, इसमें डाल देंगे और आठ से दस मिनट तक हम इसे कवर करके पकने देंगे। अच्छे तरह से सीधो करना है मछली को और इसे आप तेल में फ्राई बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा, इसी तरह से बनाइएगा। तेल में फ्राई करने से तेल अब जब मछली ज़्यादा कर लेता है इसलिए। तो हम यहाँ पे मछली को तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे पकने दिए हैं और पाँच से छः मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम कर दिए थे। पूरा मीडियम नहीं कर किए थे, मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाए हैं इसको। और ये पक चुका है, देख सकते हैं आप। और इसमें आप नमक हल्दी डालना चाहिएगा तो डालिएगा, नहीं तो मत डालिएगा। हल्दी हम कलर की वजह से डाले हैं और नमक तो डालना ही है। अब इसे निकाल लेते हैं, निकाल करके मछली को ठंडा कर लेंगे। और मछली आप अगर चॉप के लिए ले रहे हैं तो इस तरह से गोल कटवाइएगा, कांटा निकालने में इजी होता है इसमें, नहीं तो छोटा छोटा पीस करवाने से कांटा निकालने में बहुत दिक्कत होता है। तो इस तरह से सब जितने भी पीस है सबका कांटा निकाल लेंगे हम। और जैसे भी कोलकाता में अभी बारिश बहुत हो रहा है तो फिश फ्राई पकौड़ा यही सब खाने का दिन है आज जैसे लग रहा है। आंधी तूफान के साथ में बारिश भी आया है। तो मछली में से कांटा निकाल लिए हम, देख सकते हैं। अब यहीं पे नहीं हुआ अभी, मछली में जो मॉइस्चर रहता है पानी में सीधो किए हैं तो उसे भी हम थोड़ा सा निचोड़ लेंगे, नहीं तो भूनने का टाइम में ज़्यादा देर हम हमें लगेगा भूनने में, तो इसीलिए अभी सब पानी निचोड़ देंगे इसका अच्छे तरह से। तो आप इस तरह से ले ले करके पानी इसका निकाल दीजिएगा। अब हम इसका मसाला बनाएंगे, तो चलिए मसाला भी बना ही लेते हैं। तो यहाँ पे हम पैन बैठा दिए हैं, गर्म हो गया है। इसमें दो छोटे चम्मच तेल डाले हैं, रिफाइंड ऑयल डाले हैं। प्याज दो मीडियम साइज़ का प्याज लिए हैं हम, उसे बारीक बारीक काट लिए हैं। अब इसे प्याज को डेढ़ से दो मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट रखे हैं, अदरक लहसुन हरी मिर्च है उसमें, तो उसे हम डाल देंगे। आप चाहे तो कूट के डाल सकते हैं। तो इसे भी भून लेंगे, डेढ़ से दो मिनट तक इसे भी भूने हैं हम। उसके बाद रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर आधी छोटी चम्मच, जीरा पाउडर आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर, गरम मसाला इसे मिला देंगे अच्छे तरह से। इसके बाद स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे। नमक हम तब डालना भूल गए थे तो अभी डाल रहे हैं, जबकि नमक को डालना पहले ज़रूरी था। मिला देंगे अच्छे तरह से। अब इसमें हम मछली ऐड कर देंगे। तो मछली को फिर पहले थोड़ा सा भून लेंगे, दो से तीन मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे। मसाला में मिला दिए हैं मछली को अच्छे तरह से। आप में से ही किसी फ्रेंड ने कमेंट किया था जो जब वीडियो शूट करते हैं तब का रियल वॉइस क्यों नहीं रहने देते हैं, आप वॉइस ओवर क्यों कर देते हैं वीडियो सब में। तो आपको कहना चाहेंगे, जब हम वीडियो शूट करते हैं तो बाहर का आवाज़ थोड़ा बहुत आता ही है और मेरा दोनों बेटा वहीं पे खेलते रहता है, तो वो लोग सब बातें करते करते हम वीडियो शूट करते हैं, तो इसीलिए तब का वॉइस ओवर वॉइस नहीं रहने देते, हमको वॉइस ओवर ही करना पड़ता है। तो मछली मिल गया है अच्छे से। अब यहाँ पे हम चार मीडियम साइज़ का आलू बॉयल करके रखे थे, उसे हम ऐड कर देंगे। तो घर का इसीलिए ज़्यादा टेस्टी लगता है, घर में बनाने से मछली ज़्यादा रहता है, आलू थोड़ा सा कम डलता है। और बाहर वाला में मछली तो महंगा है, मछली कम रहता है, आलू बहुत ही ज़्यादा रहता है, इसलिए उतना टेस्टी नहीं लगता है बाहर वाला। इसमें हम अभी धनिया पत्ता ऐड किए हैं, मिला देंगे अच्छे तरह से। अब ये इसे हम आलू में सर से इसे मेस देंगे तो ये पूरा बराबर में मिल जाएगा। अगर आपके पास में आलू मेसने वाला नहीं है तो आप कद्दूकस करके आलू डाल सकते हैं इसमें। तो आलू भी मिल गया है। और इस रेसिपी में आपको दो रेसिपी देखने को मिलेगा। इसके साथ में जो चटनी खाया जाता है उसे भी हम घर में ही बनाए हैं, उसका रेसिपी भी दिखाएंगे आपको लास्ट में, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। तो मिल गया है। अब यहाँ पे हम इसे कोटिंग करेंगे। इसके लिए हम तो फिश कटलेट को कोटिंग करने के लिए हम यहाँ पे ब्रेड क्रम्स नहीं लिए हैं और नहीं अंडा लिए हैं। ये कॉर्नफ्लावर है, कॉर्नफ्लावर चार छोटे चम्मच लिए हैं। स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, और इसे पानी डाल करके मिला लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके मिलाइएगा, ये नहीं जो बहुत पतला ही हो जाए या तो बहुत मोटा ही हो जाए। और हम यहाँ पे अंडा नहीं लिए हैं, अंडा में तलने से तेल में पूरा फेना हो जाता है इसलिए। और यहाँ पे हम सूजी लिए हैं, ये जो बॉल में रखा हुआ ये सूजी है, इसे सूजी में कोटिंग करेंगे। और सूजी में ब्रेड क्रम्स में कोई फ़र्क नहीं लगता है, दोनों सेम ही लगते रहता है। इसीलिए हम आपको बोले थे फर्स्ट में ही जो घर का सामान से बनाएंगे। अगर आपके घर में सूजी नहीं है तो टोस्ट बिस्किट है, उसे आप मिक्सर जार में पाउडर उसका बना करके यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको बॉल को दबा दबा करके बनाना है और उसे हथेली की मदद से इसे इस तरह से दबा देना है। तो देख सकते हैं ओवल शेप का ये बन गया है।
तो जितने भी है सबको इसी तरह से हम बनाएंगे। और अब कोटिंग कर लेते हैं इसका। तो सूजी है वही दिखा रहे थे हम अभी आपको। तो इसका दो बार हम कोटिंग करेंगे, एक बार कर ली है, एक बार और करेंगे। ऐसे कोटिंग करके हम पाँच से सात मिनट के लिए रख दिए थे अच्छे ताकि अच्छे से सेट हो जाए ये। और इसे बहुत कम तेल में बनता है, घर में बनने से समझिए हेल्दी ही होता है। बाहर वाला तो कब का तेल बचा हुआ रहता है उसमें करते हैं तो अनहेल्दी ही रहता है। और बाहर से कई ज़्यादा टेस्टी घर में बना था। तो आप इसे घर में बना के देखिएगा। तो देख सकते हैं इसे दस मिनट हो गया, हम पाँच छः मिनट बोले थे, दस मिनट के लिए रख दिए थे हम। तो सेट हो गया, अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो तेल गरम हो गया है और इसे आप हाई फ्लेम पे फ्राई कीजिएगा, मीडियम टू लो फ्लेम पे नहीं फ्राई कीजिएगा, नहीं तो खुलने का चांस रहता है। ऐसे कोटिंग अच्छा से किया रहेगा तो नहीं खुलेगा, लेकिन फिर भी हाई फ्लेम पे ही फ्राई कीजिएगा इसको। एक बार में चार से पाँच आए तो एक बार में चार से पाँच ही ऐड कीजिएगा, ज़्यादा एक बार में नहीं डालिएगा। और इसे गोल्डन ब्राउन करके फ्राई करना है, दोनों तरफ से उलटते पलटते। तो एक एक तरफ से सेक गया है, दूसरे तरफ पलट देते हैं इसको और फिर से एक बार पलटेंगे इसे। तो इसी तरह से आपको बनाना है और बना करके कमेंट ज़रूर कीजिएगा जो किस कैसा बना था, आपको बाज़ार से ज़्यादा टेस्टी बना था कि नहीं घर में। गारंटी के साथ कह सकते हैं बाज़ार से बहुत ज़्यादा टेस्टी बना बनता है घर में ये। तो कलर चेंज हो गया इसका, देख सकते हैं। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। और ये अगर अंडा में फ्राई करते हैं ना कोटिंग करके, तो इस तेल में पूरा फेना भर्ती हो जाता, तो तेल देखने में अच्छा नहीं लगते रहता, इसीलिए हम तो इसलिए हम इसे सूजी और कॉर्नफ्लावर से कोटिंग किए हैं। तो बन गया है, बहुत ही क्रिस्पी बना था। आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो देख सकते हैं। आप चलिए चटनी बना लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए हम लिए यहाँ पे एक चम्मच पीली सरसों, एक चम्मच काली वाली सरसों लेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा, छः से आठ लहसुन का कली, धनिया का पत्ता, स्वाद अनुसार नमक, लेमन का जूस ऐड करेंगे हम, यानी कि नींबू का जूस लेंगे दो चम्मच, उसे भी हम ऐड कर देंगे। तो उम्मीद कर, करते हैं आप सभी को ये रेसिपी पसंद आया होगा। रेसिपी पसंद है तो like, share, comment and channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलते रहे और आप लोग मेरा वीडियो देख पाए। वीडियो कैसा लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चटनी तैयार हो गया है, देख सकते हैं। तो गर्मा गर्म सर्व कीजिए, खाइए और हमें कमेंट में बताइए। फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ में।